हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। यदि आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो तीन नए विज्ञापन जारी हुए हैं शिक्षकों की सीधी भर्ती के मेरिट से जो है चयन किया जाएगा, बिना फीस यहाँ पर आप लोग आवेदन कर पाएंगे। आयु सीमा 25 वर्ष से लेकर 45 वर्ष तक के कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। पूरे भारत में आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं आवेदन करने के योग्य रहेंगे। तो चलिए देख लेते हैं एक एक करके तीनों विज्ञापन। तो सबसे पहला जो विज्ञापन है जनपद बस्ती का है। उसके बाद जो विज्ञापन है श्रावस्ती। बस्ती और श्रावस्ती दोनों ही अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट हैं जहां से vacancy आई है। नेक्स्ट जो है जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बिजनौर की vacancy है। सबसे पहले जो है हम बात कर लेते हैं जनपद बस्ती की जो vacancy है, last date क्या है, सब्जेक्ट क्या है। 16 मार्च 2024 से लेकर 1 अप्रैल 2024 को 5 बजे तक जो है आप आवेदन कर सकते हैं बस्ती जिले के लिए अगर आप आवेदन करना चाहेंगे तो। vacancy जो है कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय से जारी की गई है, जिसमें फुल टाइम टीचर मैथ्स की vacancy है, फुल टाइम टीचर साइंस की vacancy है, फिजिकल एजुकेशन टीचर की vacancy है, लेखाकार की vacancy है। ठीक है, इसके बाद जो है मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया की vacancy है। दूसरी जो vacancy है श्रावस्ती की जो vacancy है, तो थोड़ा सा नोटिफिकेशन आपको सही से नहीं नजर आ रहा होगा, बट मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि यहाँ पर पूर्णकालिक शिक्षिका में दो पद हैं गणित के, अंशकालिक शिक्षिका में चार पद हैं कंप्यूटर के, अंशकालिक शिक्षिका में फिजिकल एजुकेशन टीचर के तीन पद हैं और उसके बाद सहायक रसोईया के पद हैं। अंतिम date जो है श्रावस्ती के लिए अगर आप आवेदन करना चाहेंगे तो 30 मार्च 2024 तक जो है आप लोग आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, ध्यान में रखना है अंतिम date 30 मार्च 2024 तक श्रावस्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं और बस्ती के लिए अगर आप आवेदन करना चाहेंगे तो 1 अप्रैल 2024 तक आवेदन कर पाएंगे। नेक्स्ट जो vacancy है बिजनौर की, बिजनौर की जो अंतिम date है 27 मार्च 2024 है और यहाँ सब्जेक्ट हैं पूर्णकालिक शिक्षिका में अंग्रेजी है, अंशकालिक शिक्षिका में कला क्राफ्ट एंड संगीत, अंशकालिक शिक्षिका में शारीरिक शिक्षा की है, उर्दू विषय की है, मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया और चपरासी की vacancy है। तो इनमें तो जो है एट्थ पास ही केवल मांगा जाता है। बाकी अगर आप यहाँ अंग्रेजी के लिए अब यहाँ पर आवेदन करना चाहेंगे या फिर श्रावस्ती में या बस्ती में vacancy आई है मैथ्स की, साइंस की, तो क्वालिफिकेशन जो है ग्रेजुएशन आपकी मांगी जाती है यहाँ पर पूर्णकालिक शिक्षिका के लिए, और साथ में जो है बीएड आपका complete होना चाहिए, सी टेट या टेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए, उच्च प्राथमिक स्तर का टेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए।
कला, क्राफ्ट एंड संगीत के लिए अगर आप आवेदन करना चाहेंगे, तीनों विज्ञापन में अगर vacancy है कला, क्राफ्ट एंड संगीत की, तो यहाँ पर ग्रेजुएशन और साथ में बीएड चाहिए, ध्यान में रखना है। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए बीपीएड, सीपीएड और डीपीएड वाले आवेदन कर सकते हैं। उर्दू के लिए बीटी या बीएड वाले भी आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। उर्दू विषय के लिए एलटी, बीटी या फिर बीएड वाले या फिर अन्य समकक्ष शिक्षा या शिक्षण में डिग्री या डिप्लोमा है तो भी आप आवेदन कर पाएंगे। आवेदन करने के लिए आवेदन पत्र के साथ अंक पत्रों, प्रमाण पत्रों, चरित्र प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, अगर जाति प्रमाण पत्र कैटेगरी का अगर आप फायदा लेते हैं, निवास प्रमाण पत्र जो सक्षम अधिकारी द्वारा प्रदत्त हो या आधार कार्ड की स्वप्रमाणित प्रतियां आप लोग इसमें लगाएंगे एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में। शैक्षणिक पदों के लिए अभ्यर्थी को स्नातक परीक्षा के तीनों वर्ष की अंक तालिका लगानी है, यानी कि अगर आपने ग्रेजुएशन आर्ट्स से की है तो BA first year, second year, third year, तीनों वर्षों की अंक तालिका स्वप्रमाणित प्रति संलग्न करना अनिवार्य है। तो उनकी फोटोकॉपी के नीचे खुद के साइन कर लेंगे तो स्वप्रमाणित हो जाएगी। साक्षात्कार या फिर काउंसलिंग जब होगा आपको सूचित किया जाएगा, मेन वेबसाइट पर लिस्ट आ जाती है। समस्त उपरोक्त संबंधित मूल प्रमाण पत्र, आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उनको आप साथ में लेके जाएंगे। न्यूनतम 25 वर्ष, अधिकतम 45 वर्ष जो है अगर आवेदन करेंगे तो उम्र रहनी चाहिए। प्रत्येक पद के लिए अलग-अलग आवेदन करना अनिवार्य होगा। तो यदि आप आवेदन करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को मेन वेबसाइट पर ही मिल जाएगा, जैसे कि district Basti, government of Uttar Pradesh से है ये vacancy तीनों ही। तो यहाँ पर थोड़ा नीचे आएंगे और यहाँ पर व्हाट्स न्यू में आपको सेकंड नंबर पर KASTURBA VIDYALYA बस्ती की vacancy, इसको जो है आप लोग क्लिक करेंगे तो ये नोटिफिकेशन आपके सामने होगा और ये नोटिफिकेशन होगा और नीचे ही आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, ठीक है। इसे डाउनलोड करना है, फिल करना है, अपने जितने डॉक्यूमेंट हैं उनको इसके साथ जो है अटैच कर देना है और एड्रेस पर भेज देना है। एड्रेस भी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ देखिए, कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, normal school building, Gandhinagar, Basti 272001। दूसरा जो है श्रावस्ती के लिए अगर आप आवेदन करना चाहेंगे तो यहाँ पर जो है एड्रेस लिखा हुआ है, 30 मार्च 2024 तक आवेदन करें, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, जनपद श्रावस्ती, उत्तर प्रदेश। उसके बाद बिजनौर के लिए एड्रेस जो है क्या रहेगा तो ये भी आपको यहीं पर मिल जाएगा, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, बैराज रोड, जनपद बिजनौर, उत्तर प्रदेश, ठीक है। पोस्ट का नाम जो है वो जरूर लिखें एनवलप के ऊपर। KASTURBA VIDYALYA से ये vacancy है तीनों ही।
अभी मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि जैसे आप लोग आवेदन कर देते हैं और उसके बाद जो है मेन वेबसाइट का लिंक आप लोगों को ज़रूर शेयर करूँगी ताकि मेरिट लिस्ट जैसे ही जारी होती है तो आप लोग अपना नाम जो है देख सकें।